कोरोना का कहर लगातार जारी है, इस महामारी की वज़ा से ना जाने अब तक हजारों लोग अपनी जान कवा आ चुके हैं, लाखों लोग इस अंक्रमन की चपेट में आ चुके हैं, ऐसे मिछीन के कोरोना एक्सपर्ट के एक डॉक्टर हैं, उन्होंने दावा किया है कि अगल कुरोना वाइरस मौत का दूसरा नाम बन गया है यह वाइरस पूरी दुरिया में मौत का कहर बरसा रहा है इस खतरनाक वाइरस ने जहां कुछ लोगों को मौत के खाट उतार दिया वही लगभग पूरी दुनिया में लॉकडाउन कर लोगों को घर में रहने पर मजबूर कर दिया है लोग इस वाइरस के चलते अपने ही घरों में कैद हो गई है और इस वक्त हर किसी के दिमाग में बस एक ही सवाल है कि आखिर करोना वाइरस कब तक लोगों की जान लेगा कब मिलेगी इस संक्रमर वाइरस से रहा है क्या इस वाइरस से निजाद मिलेगा या नहीं ये वो सवाल है जो आज दुलिया के हर शक्स के दिमाग में है हम आपको ये बताएं कि इस वाइरस से अगले चार हफ़तों में निजाद मिल सकता है तो ये खबर आपके लिए शायद काफी हैरान करने वाली होगी। आपको बता दें कि ये बात बिल्कु सही है और इस बात का दावा हम नहीं कर रहे हैं। बलकि इसका दावा चीन के सबसे बड़े कोरोना वाइरस एक्सपर्ट ने किया है। जी हां आपने सही सुना ये दावा वहीं से किया गया है जहां इस महामारी कोरोना वाइरस का जन्म हुआ था। दरसल कोरोना एक्सपर्ट डाक्टर जॉंग नैंशेन का दावा है कि अगले चार हफ्तों में पूरी दुनिया बदल जाएगी। यानि पूरी दुनिया पहले जैसी हुझाएगी।mers के नए मामलू में कमी आएगी। रोना वाइरस को लेकर चीम की सरकार दुएारा तैनाथ मुक्रे टीम के प्रमुक है। डॉक्टर जॉंग ने ये दावा उस दोरान किया जब वो टेलिवेजन स्टेशन पर एक इंटर्व्यू दे रहे थे डॉक्टर जॉंग के इस इंटर्व्यू को डेली मेर वेब साइट ने प्रकाशित भी किया है 83 सार के डॉक्टर जॉंग का कहना है कि चीन में करोना वायरस का दूसरा हमला नहीं होगा क्योंकि हमने मॉनिटरिन सिस्टम को बहुत ज्यादा मस्बूत कर दिया है डॉक्टर जॉंग ने शेन का कहना है कि करोना वायरस से लड़ने के लिए दो ही तरीके हैं पहला कि हम संक्रमर की दर को सबसे कम इस दर पर लेकर जाएं, फिर उसे बढ़ने से रोकें, इससे हमें वैक्शन बनाने का वक्त मिलेगा और हम इस बिमारे को खत्म कर पाएंगे। दूसरा तरीका है कि संक्रमर में देरी लाएं और अपने कुछ मरीजों की संख्या को अलग-अलग तरीकों से कम करें, ज्यादा तर देशों ने को लेकर कड़े कदम उठाएं हैं, ऐसे में मुझे उमीर है कि अगले चार हफ्तों में नए मा में आने लगबग बन हो जाएंग चीन की डॉक्टर जॉंग नैंशेन का बड़ा दावा, डॉक्टर जॉंग ने कहा कि जल्द ही करोना वाइरस जैसी महमारी से मिरेगी राहा, डॉक्टर जॉंग का दावा अगले चार हफ्तों में खत्म होगा करोना वाइरस, डॉक्टर जॉंग ने बताया कि करोना वाइर से लड़ने के दो ही तरीके हैं पहला संक्रमर की दर को कम इस्तर पर लाएं जिससे वैक्सीन बनाने का वक्त मिल सकेगा और दूसरा तरीका है मरीजों की संक्या को अलग-अलग तरीकों से कम किया जाए गौर्दलब है कि करोना से अब तक 45,000 से ज्यादा लोगों की मात हो कि मौतों का सिल्सला कहां जाकर थमेगा इस बारे में अभी कुछ कहां नहीं जा सकता लेकिन कोरोना के गहरे संकट में डॉक्तर जोंग नेंशेन का दावा कहीं ना कहीं एक उम्मीद जगाता है कि शायद अब जल्दी ही इस कोरोना जैसी महामारी से रहत मिल जाएगी लेक की और अपनों की सुरक्षा रखते के लिए लोगों को घर में रहना ही पड़ेगा Special Desk Total News